Hello students, good morning, आप सभी का स्वागत है एसको सले एजुकेशन में और आज की वीडियो बहुत ही खास वीडियो होने वाली है आज की वीडियो में हम जानेंगे वर्व फॉर्म से वर्व की फॉर्म तो इंगलिस अगर आपको जाननी है तो वर्व फॉर्म जानना आपके लिए बहुत जादा ही जरूरी है क्योंकि हर संटेंस में वाव का यूज होता है वाव की चाहे कोछी भी फॉर्म हो एक फॉर्म जरूर यूज होती है इसलिए इंगलिस अगर आपको जाननी है इंगलिस में आपको एक्सपार्ट होना है तो सबसे पहले आपको वाव की फॉर्म याद हो सब्स्राइब कर लीजिए और बेल आइकन अवस्टे ही प्रेस कर लीजिए ताकि हर आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं वाब होती क्या है वाब मिन्स किरिया हिंदी में इसक आफ को बोलते हैं अफ्रेजन्ट फॉर्म दूसरी पस्ट होती है पास्ट पार्शपर और चσιलिआ की वीडियो शुरू करते हैंसब से पहले हमने यहां पे लिया है आस्क से means होता है पूछना, past form इसकी होगी asked और past participle यानि की वी तरी होगा asked allowed, allow means आग्या देना, permission देना कोई भी और इसके past form होगी allowed, past participle allowed bring, bring means लाना और इसकी वापकी forms होगी brought, brought buy, buy means खरीदना और buy की past form होगी brought और past participle भी होगी brought अगली वाब हमने लिया है यहाँ पे break, break means तोड़ना और second form इसकी होगी broke, third होगी broken इसके बाद में है beat, beat means पीटना और इसका past form जो भी होगी verb की वी टू होगी beat और third होगी beaten, first और second इसकी same रहेगे इसके बाद है bite, bite means काटना bite की second form होगी bit और third होगी यहाँ पे beaten इसके बाद है begin, begin means शुरुआत करना, आरंब करना किसी भी काम को, किसी बात को और इसकी second form यहाँ पे रहेगी begin और third रहेगी, वी त्री रहेगी begin, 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 begin तो अब आगे अगली अपने पास verb रहेगी close, close means बंद करना और past इसकी form रहेगी closed past participle भी रहेगी, close same ही रहेगी, अगली बाब हमने लिए cold, call means बुलाना और second इसकी form रहेगी cold, third रहेगी cold, दोनों same ही रहेगी अगली बाब अपने पास है, cut, cut means cut ना और तिनों form इसकी same ही रहेगी, cut, cut, cut इसके बाद है, come, come means आना come की second form इहाँ पर past जो tense होगा past form होगी, वो होगी came और third होगी फिर come come, came, come, अब है clean, clean means साफ करना, second form इसकी रहेगी clean और third रहेगी यहाँ पर clean, दोनों same रहेगी clean, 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 अब है divide, divide means बाटना, divide की second form रहेगी divided और third भी रहेगी second और third लगभगवाम ऐसी होती हैं जिनकी की same होती है, उसके बाद है drink, drink means पीना drink की second form रहेगी drank और third रहेगी drunk, drink, drank, drunk अब हम लेते हैं आगे dry, dry means सूखना, second form इहाँ पर इसकी रहेगी dried और third भी रहेगी dried यानिकी dry, dried, dried अब आगे है dip, dip means डुबोना और dip की second form यहाँ पर रहेगी dipd, third रहेगी dipd, यानिकी dip, dipd, dipd और dip means डुबोना, अब अपने पास अगली वाब की form है dig, dig means खोदना और dig की second form, past form जो रहेगी वो होगी dug और third form, past participle वो भी dug रहेगी dig, dug, dug इसके बाद हमने लिया है die, die means मरना die, died, died दोनों इसकी past और past particle दोनों ही same रहेगी अब हमने यहाँ पे लिया है eat, eat means खाना, यानिकी बोजन करना और eat की second form यहाँ पे रहेगी, eight, third रहेगी eaten eat, eight, eaten इसके बाद है enjoy, enjoy means खुश होना है, enjoyed, enjoyed, second और third form इनकी रहेंगे आगे है enter, enter means परवेश करना, entered, entered, यह इनकी वार्ब की form रहेंगी, second और third fail, ऐसे फल होना, fail की second रहेगी, failed और third भी failed रहेगी अब अपने पास है fall, fall means गिरना, second form रहेगी fell, third रहेगी fallen fill, fill means भरना, filled, filled, तोनों form इसके रहेंगी, अब अपने पास है find, find means पाना और second form इसके रहेगी found, और third भी रहेगी found, find, found, found आगे अपने पास है finish, finish means खतम करना, finish, finished, finished और finish के बाद हमने लिया है go, go means जाना, सबसे ज़्यादा यूज होता है और आपको इसके meaning की भी कोई परिशानी meaning, सबको आता है इसका, तो इसकी second form रहेगी went, और third रहेगी gone give, give means देना, give की second form रहेगी gave और third रहेगी given, give, gave, given आगे है here, here means सुनना, here, hard, hard, second रहेगी hard, third भी रहेगी hard hold, hold means थामना, पकड़ना, hold, held, held, past भी held रहेगी और past पादिश्पिल भी held ही रहेगी hit, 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 तिनों ही ये, एक जैसी रहेगी, और hit means होता है मारना, चोट पहुचाना किसी को help, सहायता करना, help means सहायता करना, और second form रहेगी helped, third भी रहेगी help, helped, helped, और help means होता है सहायता करना, आगे है invite, invite means निमंतरन देना, invited, invited informed, सूचना देना, सूचित करना, informed, informed, jumped, jump means कोदना, jumped, jumped joined, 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 यानि कि जूडना, mail करना, kill, kill means मारना, और second form रहेगी killed, third भी रहेगी killed keep, keep means रखना, kept, kept, no, no means जानना, no, new, known knock, खट-खटाना, knocked, knocked, leave, leave means रहना, lived, lived leave, l-e-a-v-e, बड़ी की मातर रहेगी leave, leave means छोडना, त्यागना, leave, left, left इसके बाद, listen, listen means सुनना, listen, listen look, look means देखना, look, looked, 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 lost, lost means हानि होना, lost, lost second भी lost रहेगी और third भी lost रहेगी, meet, meet means मिलना, meet meet, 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 mean, mean means अर्थ होना, और इसके second फोम रहेगी meet, third भी रहेगी, meet, marry, marry means शादी करना, marry, married, married second और third दोनों ही married रहेगी, और अब है make, make, make means बनाना, make, made, made, notice, notice means सूचना देना, notice की, second रहेगी notice, third भी रहेगी, notice अब है open, open means खोलना, open, opened, opened, second और third दोनों होम इसके रहेगी, opened, अब अपने पास है, order, order means आदेश देना, order, ordered, ordered, second और third रहेगी, ordered, ordered play, play means खेलना, played, played, put, put means रखना, put, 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 इसकी तीनों ही एक जैसी ही रहेगी pray, pray means प्रार्थना करना, pray, prayed, prayed, pull, pull means खेचना, pull, pulled, pulled, push, push means धकेलना, pushed, pushed, तीनों एक जैसे ही रहेंगे इसके, punish, punish means दंड देना, punish, punished, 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 rise, rise means उदय होना, सूर्य उदय होता ना, rise, rose, region, rise means उदय होना, second रहेगी, rose, और थाड, इसके फोर्म रहेगी, region, ring, ring means बजाना, bell बजती है, ring, rang, rang, इसकी past form भी रहेगी, rang, और past participle भी rang रहेगी, read, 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 तीनों ही एक जैसे रहेंगे, see, see means देखना, see, saw, seen, shell, shell means बेचना, shell, sold, sold, दोनों form इसके एक जैसे रहेंगे, say, say means कहना, say, said, said, save, save means बचाना, save, shaved, shaved, ed लग जाएगे, इसमें दोनों form में, past में भी और past participle में भी, sing, sing means गाना, sang, sung, teach, teach means पढ़ाना, teach, taught, taught, और try, try means कोशिस करना, प्रियास करना, try, tried, tried, इसके दोनों एक जैसे रहेंगे, अब आगे है, tell, tell means कहना, कुछ भी बताना, tell, told, told, thank, thank means धन्यवाद करना, thank, thanked, thanked, take, take means लेना, take, took, taken, past इसकी फोम रहेगी, took, और past 25 पर रहेगी, taken, tear, tear means फाड़ना, tear, tore, torn, throw, throw means फैंकना, throw, three, thrown, watch, watch means देखना, watch, watched, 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 निग्रानी वेगरा करना, walk, walk means चलना, walk, walked, walked, walk means पैदल चलना, और दोनों फोम इसकी रहेंगी, same ही रहेंगी, walked, walked, work, walk means काम करना, walk, walked, worked, wait, waited, waited, wait means होता है, इंतजार करना, इसके बाद रहेगा, वीप, वीप means रोना, वीप, वैप्ट, वैप्ट, तो इसमें हमने जान ली हैं, वर्ब की, फोम की किस, सब्द की किस वर्ड की किस तरह से वर्ब की फोम बनेगी, आप सभी इनको अपनी नोट बुक में नोट कर लेना, और डेली जादा नहीं, तो कम जे कम दस दस वर्ब की फोम याद करना, आपको आसानी से याद हो जाएंगी, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करना, शेर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, थैंक यू,